Good morning to all of you students. PSM classes में आप सभी का स्वागत है। आज हम पढ़ने वाले हैं एक्सरसाइज 2.1 का question number 1। Okay, so question हमें गिवन है, the graph of y is equal to p x are given in following figure. तो हमें आप देख सकते हो कि एक first, second, third, fourth, fifth, sixth, छः क्वेश्चन हमें गिवन है। हमें बोला गया है four some are given in following figure for some polynomial p x. P x polynomial के लिए ये सब छः ग्राफ हमें दिए हैं। The number of zeros of poly of p x in each case. हमें क्या करना है, इन सब में जो है नंबर ऑफ जीरोज फाइंड करने हैं कि कब जो है POLYNOMIAL पी एक्स जो हमें गिवन है उसकी वैल्यू जीरो कब होगी। ठीक है, तो बच्चों देखो पी एक्स की वैल्यू जीरो कब होगी, जब हमारे पास ये आप ग्राफ देख सकते हो, जब ये ग्राफ जो है या ये लाइन जो है क्या करती हो, एक्स एक्सिस पे, एक्स एक्सिस पे क्या करे, इसको काटे। ठीक है, तो जैसे कि हम इस ग्राफ इस लाइन को देख सकते हैं तो ये वाई एक्सिस पे तो इस पॉइंट पे कट कर रही है, लेकिन एक्स एक्सिस पे किसी भी पॉइंट पे ये कट नहीं कर रही है। तो हम बोल सकते हैं कि पी एक्स की वैल्यू इस ग्राफ के लिए कभी भी जीरो नहीं होने वाली, क्योंकि हर एक पॉइंट के लिए, जैसे इस पॉइंट पे आपको डिटरमाइन करना हो तो इस पॉइंट पे भी एक्स की एक वैल्यू होगी आपके पास। ठीक है, जैसे यहाँ पर मान लेते हैं कि जीरो से हम आगे बढ़ेंगे माइनस वन, इधर बढ़ेंगे तो कुछ प्लस वन टाइप होगा, लेकिन एक्स की वैल्यू इस पार्टिकुलर पॉइंट पे हमें मिलेगी। ठीक है, तो हम बोल सकते हैं कि ये जो लाइन ड्रॉ की गई है, ये जो क्वेश्चन में हमें गिवन है, इसके लिए कोई भी पी एक्स के लिए जीरो वैल्यू नहीं मिलने वाली है। तो यहाँ पे there is no zeros, no zeros किसमें, क्वेश्चन फर्स्ट में। चलिए क्वेश्चन सेकंड को देखते हैं। तो क्वेश्चन सेकंड में जो हमें ग्राफ दिया गया है, देखिए आपको कुछ इस टाइप से ग्राफ दिया गया है क्वेश्चन सेकंड में। इस ग्राफ में मैंने आपको बोला कि एक्स एक्सिस पे ग्राफ जितनी बार कट करेगा उतने हमें जीरोज़ मिलेंगे। तो एक्स एक्सिस पे ग्राफ आप देख सकते हो कि इस पॉइंट पे कट कर रहा है, तो इस पॉइंट पे हम बोल सकते हैं कि एक्स की वैल्यू जो होगी कि वो क्या होगी, जीरो होगी। या सिंपल लैंग्वेज आप समझ सकते हो कि एक्स एक्सिस पे किसी भी पॉइंट पे, एक्स एक्सिस की जो लाइन है उस पे किसी भी पॉइंट पे अगर कोई ग्राफ कट कर रहा है तो वहाँ एक्स की वैल्यू क्या होगी, जीरो। सिमिलर अगर वाई एक्सिस पे कोई ग्राफ कट कर रहा है तो वहाँ पर वाई की वैल्यू क्या होगी, जीरो होगी। तो यहाँ पर ये ग्राफ जो है या ये लाइन जो है क्या कर रही है, इस पॉइंट पे कट कर रही है। तो यहाँ पे नंबर ऑफ जीरोज़ कितने होंगे, वन, क्योंकि एक बार इसने कट किया तो नंबर ऑफ जीरोज़ कितने होंगे, वन। ठीक है, चलिए अब थर्ड वाला ग्राफ देखते हैं। थर्ड वाले ग्राफ में कुछ इस तरह से आपका ग्राफ बना है। तो यहाँ पर ये किस पे कर रहा है, एक्स एक्सिस पे कट कर रहा है। यहाँ पे इसने वाई एक्सिस पे कट किया, फिर उसके बाद जो है यहाँ पर फिर से इसने एक्स एक्सिस पे कट किया और फिर से इसने क्या किया, एक्स एक्सिस पे कट किया। तो आप बोल सकते हो कि जितनी बार एक्स एक्सिस पे कितनी बार इसने कट किया, one two and three, three times, क्योंकि वाई एक्सिस पे वाई की वैल्यू जीरो है, एक्स की वैल्यू जीरो हो भी सकती है नहीं भी हो सकती है। हमें केवल पी एक्स के लिए बताना है कि एक्स लाइन पे जब कटे कट करेगा तो पी एक्स की वैल्यू क्या होगी, जीरो होगी। तो कितने टाइम्स कट कर रहा है, one two three, X axis पे इसने थ्री टाइम्स कट किया ग्राफ ने, तो नंबर ऑफ जीरोज़ इसके लिए कितने हो जाएंगे, थ्री हो जाएंगे। ठीक है, चलिए फोर्थ वाले ग्राफ में जो हमारे पास ग्राफ है कुछ इस टाइप से आपको बना हुआ दिख रहा है। तो यहाँ पे जो है वन और टू, मतलब दो बार जो है ये ग्राफ क्या कर रहा है, एक्स एक्सिस को कट कर रहा है। इस पॉइंट पे एक पॉइंट ये हो गया और एक पॉइंट ये हो गया, तो दो पॉइंट पे इस ग्राफ ने जो है एक्स एक्सिस को कट किया। तो यहाँ पे नंबर ऑफ जीरोज़ किसके लिए, पी एक्स के लिए कितनी वैल्यू होंगी यहाँ पर, वन एंड वन, कितनी, टू वैल्यूज होंगी। क्लियर है। चलिए जो नेक्स्ट ग्राफ है फिफ्थ वाला ग्राफ आप देख सकते हो, इसमें कुछ इस टाइप से हमें ग्राफ गिवन है। इस ग्राफ में वन टू थ्री फोर, बस आपको ये देखना है कि कितनी बार इसने कट किया, one two three and four, four times जो है ये लाइन, ये कर्व क्या कर रही है, इस ग्राफ को कट कर रही है। तो फोर टाइम से कट कर रही है, तो यहाँ पे आप बोल सकते हो कि number of zeros for P X कितने होंगे हमारे पास, फोर होंगे। नंबर ऑफ जीरोज़ कितने होंगे, फोर होंगे। ओके स्टूडेंट्स, एक लास्ट क्वेश्चन रिमेनिंग है, चलिए लास्ट क्वेश्चन भी देख लेते हैं कि लास्ट क्वेश्चन में ग्राफ जो है हमें कुछ इस तरह से मिल रहा है। ठीक है, इस ग्राफ में आप देख सकते हो कि फर्स्ट पॉइंट तो ये हो गया, ठीक है, ये सेकंड पॉइंट हो गया, ये एक्स एक्सिस को कट करे या उसको टच भी करता है, तो टच भी कर रहा है तो वहाँ पे भी एक्स की वैल्यू जो है वो क्या होगी, जीरो होगी। ठीक है, उसके बाद जो है थर्ड, तो यहाँ पे भी नंबर ऑफ जीरोस कितने हुए, थ्री टाइम इसने कट किया, तो नंबर ऑफ जीरोस कितने हुए, नंबर ऑफ जीरोस होंगे हमारे पास कितने, three. Okay students, so goodbye to all of you, have a nice day.